हेलो नमस्कार। एक बहुत बड़ा प्रश्न आपके दिमाग में जरूर चल रहा होगा कि सर DSSSB का हमने नोटिफिकेशन देखा और नोटिफिकेशन में एसएसटी का तो सिलेबस ही नहीं है, तो जब सिलेबस ही नहीं है तो हम क्या पढ़ें, क्या ऐसा पढ़ें कि जिससे कि हम उन नॉर्म्स पर खरे उतरें जो DSSSB ने बनाया है। तो इसके लिए जरूरी क्या है? जरूरी है आपके लिए वीडियो। इस वीडियो को पूरा देखो, अच्छे से समझो, तो आपको पता चल जाएगा कि आपको एसएसटी में आखिर पढ़ना क्या होता है। मैं आपको बताने वाला हूं जो DSSSB TGT में एसएसटी के लिए आपको पढ़ना क्या है। सबसे पहले कुछ पॉइंट हैं जो मैं आपको बता रहा हूं। सबसे पहले मुझे एक बात बताइए, एसएसटी में आप किसको पढ़ाओगे, यानी टीजीटी में आप किसको पढ़ाओगे? अगर आप एसएसटी के टीचर हो और अगर आप टीजीटी, ठीक है, टीजीटी में क्वालिफाई हो गए, एसएसटी के टीचर बन गए, तो आप कौन सी क्लास को पढ़ाओगे, क्या आपको पता है? कुछ लोगों को शायद नहीं पता होगा, लेकिन जिनको पता है और जिनको नहीं पता उन सबके लिए आपको पता चल जाना चाहिए एक बार और कि नाइन्थ और टेंथ के बच्चों को आप पढ़ाओगे। इसका मतलब ये है कि आपकी नॉलेज जो है वो नाइन्थ और टेंथ के बच्चों से तो ज़्यादा होनी ही चाहिए। इसका मतलब ये भी है कि आपको नाइन्थ और टेंथ की बुक्स तो अच्छे से आनी ही चाहिए, इससे तो कोई कंप्रोमाइज नहीं हो सकता। और नाइन्थ और टेंथ की अगर आपको बुक्स तैयार करनी है तो इसके लिए जरूरी है कौन सा, एनसीईआरटी। ये बात आपको पता रहनी चाहिए। तो एनसीईआरटी को आप अच्छे से पढ़ो नाइन और टेंथ की। अब जब आप नाइन्थ और टेंथ की किताबें पढ़ रहे हो तो अपने आप को एक बार स्टूडेंट बन के सोचना। जब आप स्टूडेंट बन के सोचना तो आपको ये पता चलेगा कि एक नाइन्थ और टेंथ की किताब को पढ़ते समय स्टूडेंट क्या-क्या आपसे सवाल कर सकता है, क्योंकि एनसीईआरटी में सारा कुछ एनालिसिस में नहीं होता है। वो कुछ ये कह देता है कि ऐसा इसको मैप पर देखें, इसको यहाँ देखें, इसको यहाँ देखें, ऐसा भी तो बोल देता है। तो अगर वो, वो चीज़ आप जब पढ़ रहे होगे तो ये सोचिए कि आप पढ़ा रहे हैं किसी को, एक बार शिक्षक बन जाओ वहां पर और ये सोचो बच्चा मुझसे क्या पूछ सकता है। पढ़ते समय पूछो ना, देखो ना क्या पूछ सकता है, तो आप खुद पता चलेगा कि केवल नाइन्थ और टेंथ की किताबें सफिशियंट नहीं है कि आप नाइन्थ और टेंथ की किताबों को पढ़ा पाओ। इसके लिए जरूरी क्या है? इसके लिए आपको बेस मजबूत करना। तो आपका एक तो बेस मजबूत होना चाहिए। तो बेस मजबूत किससे होगा? 6 7 8 की एनसीईआरटी से आपका बेस मजबूत होगा। बिना इसके बेस मजबूत नहीं होगा। जैसे गरीबी है, समानता है, स्वतंत्रता है, लोकतंत्र के प्रति संघर्ष है, ठीक है। इतिहास में अब आपको जैसे आरंभिक जो चरागाह वाला जो सिस्टम था, सिंधु घाटी सभ्यता का था, वहां पे नगर कैसे बने, गांव कैसे बने, ये बेस तो आपको पता होना चाहिए ना। तो बेस बिना क्या आप नाइन टेंथ की किताबों को पढ़ा पाओगे? नहीं। तो बेस तैयार करो, और बेस तैयार करने के लिए 6 7 8 की किताबें हैं।
नाइन्थ और टेंथ को आपको पढ़ाना है तो नाइन्थ और टेंथ की एनसीईआरटी तो आपको रटी हुई होनी चाहिए, एक एक लाइन। और जहां पर एनसीईआरटी में लिख रखा है कि इसे, जैसे वो कहे कि रानी खेत के बारे में पता करो, वो आपसे ये कहे कि इसके बारे में पता करो, ठीक है। अगर आपसे पूछ ले कि कार्बी एबलोंग के पठार को मैप पर देखो, तो इसका मतलब है वो देखो, क्योंकि प्रश्न वहां से भी आएंगे, ठीक है नहीं। क्योंकि आपको नाइन टेंथ के बच्चे में पढ़ना नहीं है, इसमें पढ़ने नहीं जाना है, इनको पढ़ाना है। तो आपकी नॉलेज बेस में अच्छा होना चाहिए। ये तो बेस बन गया आपका। इसके बाद क्या है, ये आधार है आपका नाइन और टेंथ, ये तो आपको पता ही होना चाहिए, ये तो बेस तो बन गया आपका छः सात आठ। फिर उसके बाद आपको पढ़ाना क्या है, तो मिडल जो चीज़ में आपका क्या आ जाती है नाइन टेंथ, इसके बारे की या इसकी बारीकियों के बारे में, इसके एनालिसिस के बारे में, इसके फैक्ट तो आपको कंठस्थ याद होने चाहिए। कोई भी कॉन्सेप्ट आपसे छूटे नहीं, कोई भी कॉन्सेप्ट जो एनसीईआरटी ने कह रखा है हम इसको आगे पढ़ाएंगे, उसको भी तैयार करो। एनसीईआरटी में अगर किसी भी शब्द का उल्लेख है, मान लो कि अगर आप क्या पढ़ रहे हो, अगर आप एनसीईआरटी में कोई चीज पढ़ रहे हो और वहां पे दे रखा हो कोई नदियां, नदियां कि इस पठार से कोई नदी बहती है, मान लो छोटा नागपुर पठार से दामोदर नदी बहती है, तो फिर आपको दामोदर नदी का शुरुआत से अंत तक पता होना चाहिए, क्योंकि बच्चा बिल्कुल पूछ सकता है कि सर ये दामोदर नदी कहाँ से निकलती है, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो आप तैयार करो इन चीज़ों को। इसके अलावा आप जब नाइन टेंथ के बच्चों को पढ़ाओगे तो आपकी नॉलेज उससे थोड़ा सा हाई लेवल की होनी चाहिए, तो आपको ग्यारह बारह की किताबों को भी पढ़ना चाहिए, ठीक है नहीं, ग्यारह बारह की। और कॉन्सेप्ट जो है, क्योंकि आपने ग्रेजुएशन में, क्योंकि ग्रेजुएशन में आपके पास क्या रहा है, यही तो रहा है चार सब्जेक्ट, चार में से दो रहे होंगे, तो ग्रेजुएशन स्तर की भी आपको नॉलेज होनी चाहिए उन टॉपिक के बारे में। यानी जो टॉपिक नाइन और टेंथ में दे रखे हैं उनका जो लेवल आपको किसी भी स्तर तक पता होना चाहिए, ग्रेजुएशन लेवल तक तो कम से कम पता ही होना चाहिए। तो इसके लिए बहुत ज़्यादा क्या ज़रूरी हो जाता है ये मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, क्योंकि सीटें तीन सौ हैं, समय केवल दो घंटे हैं, दो सौ प्रश्न हैं, एक सौ बीस मिनट में आपको दो सौ प्रश्न करने हैं और वहां पर आपको सौ क्वेश्चन मिलेंगे आपके एसएसटी से। अब एसएसटी में कम से कम आपका 70 परसेंट स्कोर होना चाहिए, बहुत जरूरी है। 70 अगर आपने नंबर ले आए, जिस बार आपने 70 नंबर लिया उस बार सिलेक्शन है पक्का, कोई नहीं रोक सकता आपके सिलेक्शन को। मैं कह रहा हूँ सिक्सटी परसेंट में भी आपका सिलेक्शन के चांस हैं, ये भी आपको अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है नहीं। अब यहाँ पे क्या करना है, आपको एक काम करना है, छः से लेकर बारह तक की आपको एनसीईआरटी पढ़नी चाहिए या पढ़िए, ये पक्का है। इनको तो आप बढ़िया तरह से रटें।
आपके पास ग्रेजुएशन में जो भी सब्जेक्ट रहे हैं, ग्रेजुएशन जब आपने करी थी उन सब्जेक्टों को भी थोड़ा सा ग्रेजुएशन लेवल तक का जरूर पढ़ लें। जो ग्रेजुएशन वाली किताबें ना एक बार दोबारा से निकाल लो, बैठ लो और उनको एक बार जल्दी जल्दी रिवीजन कर लेना जो कि आपने पढ़ा हो। अगर आप ये नहीं कर पाते हो तो एनसीईआरटी के अलावा एक एक किताब ले लो, ठीक है, मार्केट से। जैसे ज्योग्राफी की किताब एक किताब आती है, वर्णवाल की किताब आती है, ठीक है। टेक्स्ट बुक भी पता है इस तरह की किताबें देता है आपको, टेक्स्ट बुक की किताबें बहुत बेहतरीन किताबें हैं, तो उन किताबों को भी आप मंगा सकते हैं। और मार्केट से कुछ और किताब भी लेना चाहते हैं तो वो भी ले लें, ठीक है। वर्णवाल की किताब है ज्योग्राफी की और उसको आप अच्छे से पढ़ लें, ठीक है। नहीं ये ये पूरी पूरी ज्योग्राफी आपको यहाँ से मिल जाएगी, इससे बाहर कोई प्रश्न नहीं आएगा। इससे पीजीटी का भी लगभग लगभग 80% क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। इसके बाद दूसरे नंबर पर अगर आप देखें तो आपको पॉलिटी पढ़नी है। अगर आपको पॉलिटी पढ़नी है, ये तो क्या है, भूगोल के लिए। फिर आपको क्या करना है, पॉलिटी पढ़नी है। तो पॉलिटी पढ़ने के लिए आपको लक्ष्मीकांत की किताब ले लो, लक्ष्मीकांत बहुत ही बेहतरीन किताब है लक्ष्मीकांत। और इसके अलावा याद रखना कि ये वाली जो है एनसीईआरटी तो आपको पढ़नी है। तीसरे नंबर की अगर आप किताब को अगर पढ़ना है, ठीक है, तो वो आ जाती है आपकी इकोनॉमी या इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स में रमेश सिंह आती है, अगर आपके पास टाइम है तो आप रमेश सिंह जरूर पढ़ें। ये किताब बहुत ही बेहतरीन किताब है। आपके हर टॉपिक नहीं पढ़ना, जो नाइन टेंथ में दे रखे हैं उन टॉपिक को यहाँ से जरूर पढ़ लें। और चार चौथे नंबर पे आपका जो आती है इतिहास आता है, और इतिहास को लिए आप स्पेक्ट्रम की किताब पढ़ लो तो बहुत रहेगा। स्पेक्ट्रम, स्पेक्ट्रम ये किताबें भी आप आराम से पढ़ सकते हैं। तो फिर आपका एसएसटी 100% निकल जाएगा, आप बिल्कुल भी टेंशन ले लें, ठीक है। और भी अगर एसएसटी को अच्छे से पढ़ना है, ठीक है, अगर आप चाहते हो कि तो आप मेरे साथ 12 बजे super coaching TGT PGT channel पर भी जुड़ सकते हैं। वहां पर आपको इन किताबों की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, मैं इतना ज़्यादा डेप्थ में आपको पढ़ा रहा हूँ। एक एक जब क्वेश्चन बताता हूँ तो उसमें पूरा पूरा टॉपिक करा देता हूँ। तो आप 12 बजे मुझसे भी जुड़ सकते हैं, मेरे चैनल से भी जुड़ सकते हैं, SST with Raj Rana, जहां पर मैं आपको किताब की पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड करा दूंगा वहां पर, अगर आप कहोगे तो, है ना। तो आपको एसएसटी में क्या पढ़ना चाहिए तो ये मैंने आपको पूरा पूरा बता दिया है, क्या क्या पढ़ें क्या क्या नहीं पढ़ें, ठीक है। नहीं ये मैंने एसएसटी के लिए बताया है। एक आपका 20 नंबर जो जनरल पेपर में 20 नंबर जीके जीएस आता है, तो एसएसटी वाला जीके जीएस इसमें इनको पढ़ते समय आपका 10 नंबर तो वैसे ही यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। 10 नंबर के लिए आप क्या एक काम करें कि वर्ष की, एक वर्ष की जो घटना वो आती है ना, कुछ किताबें आती हैं जो करंट अफेयर्स की, उन किताबों को आप यहाँ पे जरूर पढ़ लें। ये बा, ये बात ध्यान रखा करो।
तो ये अब बस समझ में आएगा नहीं? तो यहाँ पर हम क्या बता रहे हैं, तो इतनी सारी चीज़ों को आपको पता, आपको ये पता होना चाहिए और ये ध्यान होना चाहिए, ठीक है नहीं? तो ये जो सारी चीज़ें हैं वो पढ़ो, और इसके लिए आपको क्या करना है, करंट अफेयर्स, यहाँ पर क्या करना है, करंट अफेयर्स। तो करंट अफेयर्स आप जरूर पढ़ें, क्योंकि चार पांच क्वेश्चन आपको करंट अफेयर्स से आएगा। करंट अफेयर्स का मैं एक पूरा की पूरा तीन घंटे का वीडियो आपको दूंगा, वहां से आपको सारे प्रश्न यहाँ पे हो जाएंगे, ठीक है नहीं? तो चलिए, आपको इन्फॉर्मेशन कैसी लगी ये ज़रूर बताएं, और बाकी इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें इसी चैनल पर, इसको सब्सक्राइब जरूर कर लें। यहाँ पे आपको क्लासें भी मिलती रहेंगी और लगातार इन्फॉर्मेशन मिलती रहेंगी। धन्यवाद।